Hello friends, welcome to Swastik Classes. आज है 20 फरवरी और आज हम लोग 20 फरवरी से बनने वाले जितने भी इंपॉर्टेंट Current Affairs हैं उनके बारे में हम डिस्कस करेंगे। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आप लोगों को पता है, हर रोज़ हम लोग वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक मोटिवेशनल लाइन देखते हैं, तो आज भी हम लोग एक मोटिवेशनल लाइन देखेंगे। देखिए, मोटिवेशनल लाइन ये है कि मंजिल पे जिन्हें जाना है तूफानों से डरा नहीं करते। जी हाँ, मंजिल पे जिन्हें जाना है तूफानों से डरा नहीं करते, तूफानों से जो डरे मंजिल कभी पाया नहीं करते। तो फ्रेंड्स, बिना देरी किए हम लोग देखते हैं आज का पहला प्रश्न। पहला प्रश्न पूछा जा रहा है कि हाल ही में भारतीय सेना की मेडिकल टीम किस देश से लौटी है? ऑप्शन नंबर ए है सऊदी अरब, बी है श्रीलंका, सी अमेरिका एंड डी है तुर्की। तो फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी तुर्की। कहने का मतलब ये है कि भारत ने तुर्की और सीरिया में 6 फरवरी को आए घातक भूकंप के बाद खोज और बचाव में सहायता के लिए ऑपरेशन दोस्त लॉन्च किया था और अब तक छियालीस हज़ार से अधिक लोगों की जान ले ली है। और सबसे इम्पॉर्टेंट बात यह है कि भूकंप प्रभावित तुर्की में सफलतापूर्वक चिकित्सा राहत अभियान चलाने के बाद एक निन्यानवे सदस्यीय सेना की चिकित्सीय टीम जो एस्क्रंदन और हटे में फील्ड अस्पताल चलाती थी, 20 फरवरी 2023 को भारत में उतरी है। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है कि हाल ही में किसकी अचानक युद्धकालीन कीव की यात्रा हुई है? ऑप्शन नंबर ए है नरेंद्र मोदी, बी है जो बाइडेन, सी है सुंदर पिचाई एंड डी है ऋषि सुनक। तो फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन का राइट आंसर है option number B Joe Biden. कहने का मतलब ये है कि संयुक्त राज्य अमेरिका के राष्ट्रपति जो बाइडेन ने यूक्रेन पर रूस के पूर्ण पैमाने पर आक्रमण की पहली वर्षगांठ से कुछ दिन पहले एकजुटता दिखाने के लिए कीव की अघोषित यात्रा की है। और सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि मरिंस्की पैलेस में राष्ट्रपति व्लादिमीर ज़ेलेंस्की के साथ बोलते हुए बाइडेन ने सोमवार को लगभग एक साल पहले की आशंकाओं का हवाला दिया कि रूसी सेना तेजी से यूक्रेनी राजधानी को जब्त कर सकती है। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है कि हाल ही में अभिनेता राजनेता नंदमुरी तारक रत्न का किस दिन निधन हुआ है? ऑप्शन नंबर ए उन्नीस फरवरी, बी है बीस फरवरी, सी है इक्कीस फरवरी एंड डी है बाईस फरवरी। तो फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए उन्नीस फरवरी। और यहाँ अभिनेता राजनेता नंदमुरी तारक रत्न का इमेज दिया गया है। देखिए, कहने का मतलब ये है कि टॉलीवुड अभिनेता और राजनेता नंदमुरी तारक रत्न का उन्नीस फरवरी 2023 को बेंगलुरु में निधन हो गया है। और सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि यह वयोवृद्ध तेलुगु अभिनेता और आंध्र प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री एन टी रामाराव के पोते थे। इसके अलावा देखिए, उन्होंने युवा रत्न, तारक और भद्राद्री रामुडू जैसी फिल्मों में काम किया है। अगला प्रश्न देखते हैं।
अगला प्रश्न जो है वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। पूछा गया है कि हाल ही में किस देश ने पहली बार पंद्रह हज़ार से अधिक प्रत्यारोपण किए हैं? ऑप्शन नंबर ए है भारत, बी है Australia, C America and D है पाकिस्तान। तो फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए भारत। कहने का मतलब ये है कि भारत ने 2022 में एक साल में पहली बार 15,000 से अधिक प्रत्यारोपण किया है। और सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि स्वास्थ्य सचिव राजीव भूषण ने 19 फरवरी 2023 को आयोजित राष्ट्रीय अंग और ऊतक प्रत्यारोपण संगठन वैज्ञानिक संवाद के दौरान यह घोषणा की। बात करते हैं कितने परसेंट की वृद्धि हुई है, तो फ्रेंड्स प्रत्यारोपण संख्या में 27% की वार्षिक वृद्धि दर्ज की गई है। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है कि 18वीं विश्व सुरक्षा कांग्रेस किस शहर में आयोजित की जाएगी? ऑप्शन नंबर ए है पटना, बी है दिल्ली, सी है जयपुर एंड डी है लखनऊ। तो फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी जयपुर। कहने का मतलब ये है कि इसका आयोजन 21 से 23 फरवरी 2023 तक जयपुर में किया जा रहा है। और सबसे इम्पोर्टेंट बात यह है कि इंटरनेशनल यूनियन ऑफ रेलवे और रेलवे सुरक्षा बल इसका आयोजन कर रहा है। और देखिए ये बात है कि कांग्रेस में रेलवे के बीच तकनीकी सहयोग के लिए सदस्य रेलवे संगठनों के सुरक्षा प्रमुख का एक साथ इकट्ठा होते हैं। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है कि हाल ही में किस सरकार ने नई शराब नीति पारित की है? ऑप्शन नंबर ए है उत्तर प्रदेश, बी है मध्य प्रदेश, सी है राजस्थान एंड डी है बिहार। तो फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए मध्य प्रदेश। कहने का मतलब ये है कि मध्य प्रदेश सरकार ने शराब की खपत को हतोत्साहित करने और शराबबंदी के करीब एक कदम बढ़ाते हुए एक नई आबकारी नीति को मंजूरी दी है। बात करते हैं इसका उद्देश्य क्या है, तो फ्रेंड्स नई नीति के तहत शराबों की दुकानों से जुड़े पीने के क्षेत्र और दुकान बार बंद किए जाएंगे। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है कि कितने फरवरी को वित्त मंत्रियों की पहली जी ट्वेंटी बैठक होगी? ऑप्शन नंबर ए है तेईस फरवरी, बी है चौबीस फरवरी, सी है सत्ताईस फरवरी एंड डी है छब्बीस फरवरी। तो फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी चौबीस फरवरी। कहने का मतलब ये है कि जी ट्वेंटी इंडियन प्रेसिडेंसी के तहत वित्त मंत्रियों और सेंट्रल बैंक गवर्नर्स की पहली जी ट्वेंटी बैठक चौबीस और पच्चीस फरवरी को बेंगलुरु कर्नाटक में आयोजित की जाएगी। और सबसे इम्पोर्टेंट बात यह है कि इस बैठक की अध्यक्षता वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण और आरबीआई गवर्नर शक्तिकांत दास संयुक्त रूप से करेंगे। अगला प्रश्न देखते हैं।
अगला प्रश्न पूछा जा रहा है कि भारत उज्बेकिस्तान प्रशिक्षण अभियान डस्ट लेक किस राज्य में शुरू होगा? क्वेश्चन फिर से रिपीट करते हैं। प्रश्न पूछा जा रहा है कि भारत उज्बेकिस्तान प्रशिक्षण अभियान डस्ट लेक किस राज्य में शुरू होगा? ऑप्शन नंबर ए है उत्तर प्रदेश, बी है उत्तराखंड, सी है बिहार एंड डी है मध्य प्रदेश। तो फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी उत्तराखंड। जी हाँ, भारत उज्बेकिस्तान प्रशिक्षण अभियान डस्ट लेक उत्तराखंड राज्य में शुरू होगा। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है कि हाल ही में किस खिलाड़ी ने टेस्ट क्रिकेट में सबसे ज़्यादा छक्का लगाने का रिकॉर्ड तोड़ा है? Option number A Hardik Pandya, B है बेन स्टोक्स, सी है सूर्य कुमार यादव एंड डी है जॉस बटलर। तो फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन का राइट आंसर है option number B Ben Stokes, जिनका इमेज आप लोग यहाँ पर देख पा रहे हैं। कहने का मतलब ये है कि इंग्लैंड के टेस्ट कप्तान बेन स्टोक्स 18 फरवरी 2023 को न्यूजीलैंड के खिलाफ मैच में टेस्ट क्रिकेट के इतिहास में सबसे ज़्यादा छक्का लगाने वाले खिलाड़ी बन गए हैं। और सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि उन्होंने इंग्लैंड के कोच और न्यूजीलैंड के पूर्व क्रिकेटर ब्रेंडन मैकुलम के पिछले रिकॉर्ड को तोड़ा है। बात करते हैं इनके रिकॉर्ड के बारे में तो फ्रेंड्स, बेन स्टोक्स ने 90 टेस्ट में 109 छक्का लगाकर रिकॉर्ड बनाया है। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है कि हाल ही में किसने पुणे में शिव सृष्टि थीम पार्क के पहले चरण का उद्घाटन किया है? क्वेश्चन फिर से रिपीट करते हैं। प्रश्न पूछा जा रहा है कि हाल ही में किसने पुणे में शिव सृष्टि थीम पार्क के पहले चरण का उद्घाटन किया है? ऑप्शन नंबर ए है नरेंद्र मोदी, बी है अमित शाह, सी है द्रौपदी मुर्मू एंड डी है योगी आदित्यनाथ। तो फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन का राइट आंसर है option number B Amit Shah, जिनका इमेज आप लोग यहाँ पर देख पा रहे हैं। कहने का मतलब ये है कि केंद्रीय मंत्री अमित शाह ने शिव जयंती के दिन पुणे, महाराष्ट्र में शिव सृष्टि थीम पार्क की पहले चरण का उद्घाटन किया है। और सबसे इम्पोर्टेंट बात यह है कि यह छत्रपति शिवाजी महाराज के जीवन पर आधारित एक थीम पार्क है। फ्रेंड्स, अगर आप लोग को आज का वीडियो अच्छा लगा हो तो आप लोग इसे लाइक, शेयर एंड कमेंट जरूर कीजिए। आज के लिए इतना ही। Thank you very much.